HCF of one two and one eight using prime factorization. देखिए इनके हम प्राइम फैक्टर करेंगे। प्राइम फैक्टर करने के लिए हम अपने प्राइम नंबर से डिवाइड करते हैं, two three five seven A T C. तो यहाँ पर देखिए मैं अपना टू से डिवाइड करना शुरू करूँगा। जब मैंने यहाँ पर वन टू को टू से डिवाइड किया तो कितना सिक्स टाइम हो गया, यहाँ पे माइनस किया जीरो आ गया। तो आप इसको ऐसे समझिए, टू का डिवाइड किया कितना सिक्स टाइम हो गया। अगेन देखिए टू का डिवाइड किया सिक्स में आपका तीन बार हो गया। अब तीन में तीन का आपका डिवाइड किया एक बार हो गया। तो यहाँ पर वन टू के फैक्टर क्या निकल कर आ गया, देखो two multiply two multiply three one eight की बात करते हैं। इसमें देखिए मैंने टू का डिवाइड किया कितनी बार हो गया, नाइन बार। उसके बाद इसमें देखिए आपका थ्री का डिवाइड होगा कितना, थ्री बार। थ्री में थ्री का डिवाइड आपका एक बार। तो यहाँ पर देखना है कि देखो ध्यान से देखो, हमने शुरुआत कहाँ से करनी है, टू से। जब अगेन हमने देखा टू का डिवाइड नहीं हो रहा तो हम थ्री पे चले गए। ऐसा है जो आपको करना होगा। तो यहाँ पे वन एट के आपके फैक्टर क्या आ गए, टू मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई थ्री। अब आपका यहाँ पे एच सी एफ क्या है, एच सी एफ है दोस्तों इनके कॉमन फैक्टर का मल्टीप्लिकेशन। तो देखो कॉमन फैक्टर ऐसा जो कि दोनों का थ्री है, उसके बाद देखो टू है, टू है, इनका मल्टीप्लाई करने पर कितना सिक्स आ गया, यानी इनका आपका एच सी एफ सिक्स है। एच सी एफ क्या होता है, ऐसा नंबर होता है जो कि इसको भी कंप्लीट डिवाइड करेगा, इसको भी कंप्लीट डिवाइड करेगा। आप डिवाइड करके चेक कर सकते हैं।